Welcome to all of you. आज हम डिस्कस करेंगे control system of the body and negative feedback mechanism. हमारी बॉडी के अंदर कुछ भी जो नॉर्मल रेंज के अंदर मेंटेन्ड हो उसका एक Control system है। हमारी बॉडी में thousands of control system present हैं। बेसिक जो है वो जेनेटिक Control system है। मेन Control system की दो टाइप्स हैं, hormonal control system and neural control system. अगर हम इनकी मिसाल देखें तो ये कुछ इस तरह है। जब हमारी बॉडी का टेम्परेचर डिक्रीज़ हो जाता है तो नतीजे में क्या होता है, ब्रेन को स्टिमुलस मिलता है। जब ब्रेन को स्टिमुलस मिलता है तो ब्रेन से एक हार्मोन रिलीज़ होता है जो एक्ट करता है हमारे इंटीरियर पिट्यूटरी के ऊपर। नतीजतन इंटीरियर पिट्यूटरी से थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन रिलीज़ होता है जो स्टिमुलेट करता है थायराइड ग्लैंड्स को, और थायराइड ग्लैंड से फिर थायराइड हार्मोन की प्रोडक्शन जो है वो स्टार्ट हो जाती है। थायराइड हार्मोन की प्रोडक्शन स्टार्ट होने से बॉडी का टेम्परेचर इंक्रीज़ हो जाता है। यहाँ पर क्या हुआ है, बॉडी का टेम्परेचर डिक्रीज़ हुआ, ब्रेन को पैगाम मिला, जिसके नतीजे में ब्रेन ने क्या किया, रिस्पॉन्स दिया और बॉडी का टेम्परेचर इंक्रीज़ कर दिया। ये जो ब्रेन का रिस्पॉन्स है इसको हम कहते हैं फीडबैक। जब थायराइड हार्मोन की प्रोडक्शन इनफ लेवल तक पहुंच जाती है तो थायराइड ग्लैंड जो हैं ये बैक हाइपोथैलेमस को पैगाम पहुंचते हैं, पहुंचाते हैं कि भाई अब बस कर दो, अब और प्रोडक्शन की ज़रूरत नहीं है। ये जो दोबारा इन्होंने पैगाम भेजा है इसको भी हम कहेंगे फीडबैक, इसने दोबारा उसको रिस्पॉन्स किया है। अगर हम कॉमन एग्जांपल लें तो फ़ैन यानी पंखा जो है, जब हमें गर्मी लग रही होती है तो हम क्या करते हैं, फ़ैन को ऑन करते हैं। मैं क्या करती हूँ, फ़ैन की स्पीड जो है वो फाइव जो को फाइव जो है वो सेट कर देती हूँ, और फाइव की स्पीड से ही पंखा फिर क्या होगा, चलना शुरू हो जाएगा। ये जो है मैंने फाइव की स्पीड सेट की और पंखा उस स्पीड से चलना शुरू हो गया। सेम इसी तरह यही काम हमारा हाइपोथैलेमस करता है। ये जो हमारा हाइपोथैलेमस है ये भी यही काम करता है, यानी बॉडी का सेट पॉइंट जो है उसको मेंटेन करता है। जैसे हमारी बॉडी का ऑप्टिमम टेम्परेचर क्या है, थर्टी सेवन सी डिग्री, तो ये हाइपोथैलेमस है ये भी क्या करता है, बॉडी का सेट पॉइंट जो है उसको मेंटेन करता है। हमारी ज़िंदगी को बैलेंस की ज़रूरत होती है। फॉर एग्जांपल अगर बॉडी का टेम्परेचर जो है वो सेवन सी डिग्री से कम हो जाए तो हम मर सकते हैं। एक ख़ास चेंज जब एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड के अंदर आ जाए तो ये हमारी मौत की वजह बनता है। एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड क्या है? एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड हमारे सेल के बाहर जो फ्लूइड मटेरियल प्रेजेंट होता है हम एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड कहते हैं, जिसमें बहुत सारे आइंस, एलिमेंट्स जो हैं और वेस्ट मटेरियल यानी कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो यहाँ पर ही प्रेजेंट होती है।
सो हमने कहा एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड के अंदर जो एलिमेंट्स या आइंस की जो कंसनट्रेशन है वो कम ज़्यादा हो जाए तो ये हमारी बॉडी पे क्या होते हैं, अफेक्टेड होता है, हमारी बॉडी पे इसके बुरे असरात होते हैं। जैसे क्लोरीन की कंसनट्रेशन हमारी बॉडी के अंदर लो हो जाए तो टेटनी की वजह बनता है। टेटनी जो है ये मसल डिसऑर्डर है जिसमें न्यूरॉन की एक्साइटेबिलिटी का रेट जो है वो बहुत बढ़ जाता है। इसके अलावा अगर इसकी कंसनट्रेशन हाई हो जाएगी तो हमारा हार्ट जो है वो अफेक्टेड होगा। इसी तरह पोटाशियम कंसनट्रेशन बॉडी के अंदर हाई होने से हमारे हार्ट मसल जो है वो वीक पड़ जाएंगे। ग्लूकोज की कंसनट्रेशन कम या ज़्यादा होने से कोमा या सीज़र कोमा की वजह बन सकता है। Control system की कुछ करैक्टरिस्टिक्स हैं जैसे negative feedback system and positive feedback system. आज हम जस्ट डिस्कस करेंगे negative feedback system. Negative feedback mechanism होता है हमारी बॉडी के अंदर, ये अपोजिट डायरेक्शन में वर्क करता है। यानी अगर बॉडी का टेम्परेचर इंक्रीज़ हो रहा है तो ये बॉडी के टेम्परेचर को डिक्रीज़ कर देगा, अगर बॉडी का टेम्परेचर डिक्रीज़ हो रहा है तो ये बॉडी के टेम्परेचर को इंक्रीज़ कर देगा। यानी ऑलवेज जो है ये वर्क करेगा अपोजिट डायरेक्शन में। जैसे यहाँ पर एग्जांपल है carbon dioxide regulation in the body. अगर हमारी बॉडी के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड की कंसंट्रेशन जो है वो नॉर्मल से हाई हो जाए, यानी जो हमारे एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड हैं, जो हमारे एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड हैं, यहाँ पर क्या होता है, extra cellular carbon dioxide regulation in the body. जब एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड की कंसंट्रेशन जो है वो नॉर्मल से हाई हो जाती है तो हमारा जो रिस्पिरेटरी सेंटर होता है वो एक्टिवेट हो जाता है, जिसके नतीजे में पर्सन जो है वो डीप ब्रीथिंग उसमें स्टार्ट हो जाती है और कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा से ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड को क्या किया जाता है, बॉडी से बाहर निकाल दिया जाता है, जिसके नतीजे में बॉडी के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड की कंसंट्रेशन जो है वो नॉर्मल लेवल में आ जाती है। नेक्स्ट एग्जांपल है ब्लड प्रेशर रेगुलेशन। हमारी जो आर्टरीज़ हैं यहाँ पर रिसेप्टर्स होते हैं जिन्हें बैरो रिसेप्टर्स कहा जाता है। ये जो बैरो रिसेप्टर हैं ये तब भी एक्टिवेट होते हैं जब ये आर्टरीज़ की वाल में स्ट्रेच पैदा होता है, यानी खिंचाव पैदा होता है। जब ब्लड प्रेशर का रेट जो है हाई हो जाता है तो क्या होता है, इस आर्टरीज की वाल में एक खिंचाव पैदा होता है। इस तनाव से क्या होगा, जो बैरो रिसेप्टर हैं वो एक्टिवेट हो जाएंगे। जब बैरो रिसेप्टर एक्टिवेट होंगे तो ये पैगाम भेजेंगे कंट्रोल सेंटर यानी हमारे ब्रेन के पार्ट मिडोला को, और मिडोला क्या करेगा, जो वैसोमोटर सेंटर है उसको इनहिबिट कर देगा। वैसोमोटर सेंटर के इनहिबिट होने से क्या होगा, यहाँ से जो नर्व इम्पल्स निकल रही थी वो डिक्रीज़ हो जाएंगी, वो डैमिनिश्ड हो जाएंगी।
जिसके नतीजे में हार्ट का जो पंपिंग रेट है वो भी क्या हो जाएगा, डिक्रीज़ हो जाएगा। और हार्ट का पंप रेट डिक्रीज़ होने से क्या होगा, ब्लड प्रेशर जो है वो अपनी नॉर्मल स्टेट पर आ जाएगा, यानी बीपी की रेट जो है वो लो हो जाएगा। यानी क्या यहाँ भी क्या हुआ, ब्लड प्रेशर इंक्रीज़ हुआ, ब्रेन को पैगाम मिला और ब्रेन ने ब्लड प्रेशर को डिक्रीज़ कर दिया। नेक्स्ट लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे gain of a control system.